नमस्कार प्रधान मंत्री जी, मेरा नाम वैभव का नोजिया है, मैं कक्षा दस्वी का छात्र हूँ, मैं केंद्रे विद्याले जनकपूरी दिल्ली में पढ़ता हूँ, महोदे, मेरा आप से ही है प्रेशन है कि, हाउ टू स्टे मोटिवेटेड एंड सक्सीड वेन वी हैव स प्रधान मंत्री जी, हम बच्चे ही नहीं, हमारे अभिभावक भी आप से अपनी समस्याओं का निदान चाहते हैं, सुजीत कुमार प्रधान जी, जो जार्सु गुड़ा उडिसा से एक अभिभावक हैं, आप से इसी विशेपर मार्ग दर्शन की अपेक्षा रखते हैं, श्रीमान सुजीत प्रधान जी, कृपया अपना प्रशन पूछें, माननिये प्रधान मंत्री जी, स्थापत्य और चित्रकला के धनी, राजिस्थान के जैपुर की कक्षा बार्वी की छात्रा, कोमल शर्मा, आपसे अपनी परिशानी का प्रशन की, का हल चाहती हैं, कोमल, कृपया अपना प्रशन पूछें, नमस्का माननिय प्रधान मंत्री जी मौदे, मेरा नाम कोमल शर्मा है, मैं राज किये बालिका उजमादे में क्विध्याले बगरु जैपुर कक्षा बार्वी की छात्रा हूं, मेरा प्रशन आप से ये था के मेरे एक सह पार्टी का एक पेपर अच्छा नहीं गया है, तो मैं उसे दिलासा कैसे दूँ, धन्यवाद. धन्यवाद कोमल, Honorable Prime Minister Sir, Aaron Eepan, a Class 10 student of Qatar, is overwhelmed by a similar problem. Aaron, please go ahead and ask your question. Namaste Sir, greetings from MES Indian School, Doha, Qatar. My name is Aaron Eepan of Class 10. My questions to the Honorable Prime Minister of India are these. how to stop myself from procrastinating and how to keep away my exam fears and the sense of lack of preparation thank you Aaron honorable prime minister sir Vaibhav, Mr. Pradhanji, Komal and Aaron are eager to gain from your wisdom on how to handle the problem of lack of motivation and how to sustain commitment to academics also many other students from all over India want to know how to ensure that they participate equally in extracurricular activities to be well integrated individuals kindly guide all of us sir कोई ये सोचता हो कि motivation का कोई injection मिलता है है और वो injection हम लगवा दें तो फिर motivation का assurance मिल जाता है किसी को लगता है कि ये formula मिल जाए तो फिर motivation की कभी समस्या नहीं रहेगी तो मैं समझता हो कि ये बहुत बड़ी गलती होगी लेकिन पहले तो खुद को आप observe कीजिए कि आप वो कौन सी बाते होती हैं जिससे पुरी तरह demotivator हो जाते हैं आपको पता चलेगा आप दिन भर देखेंगे, सब्ता भर देखेंगे मैने भर देखेंगे तो आप पकड़ पाएंगे कहा जब ऐसा होता है तो मैं यह लगता है मैं कुछ नहीं कर सकते हैं यह मेरे लिए कठीन है तो एक खुद को जानना और उसमें भी वो कौन सी बाते हैं जो मुझे हताश कर देती है निराश कर देती है एक बार उसको जान ले और उसको एक बार लंबर बॉक्स में डाल दे ठीक है फिर आप कोशिश किजिए कि वो कौन सी चीजे हैं जो सहज रूप से आपको मोटिवेट करती है जो बाते सहज रूप से आपको मोटिवेट करती है उसको आप आइडनिफाएगी जिमान दीजिए आपने कोई बहुत अच्छा गाना सुना सिर्व उसका संगीत नहीं उसके शब्दों में कुछ चीजे ऐसी है कि आपको लगता है हाँ यार सोचने का तरीका ये भी हो सकता है तो आपने देखा होगा कि आप अचानक नए सिर्व से सोचना शुरू कर देते हैं किसे ने आपको बताया था नहीं बताया था लेकिन आपने खुद को तयार किया था कि वो कौन से चीजे हैं जो मुझे मोटिवेट करे था आपने पकड लिया तो आपको मन करेगा ये मेरे लिए बहुत काम की चीज है इसलिए मैं चाहूँगा कि आप स्वयम के विशे में जुरूर एनालिसिस करते रिजे हैं उसमें किसी और की मदद के चकर में मत पढ़िए बार बार किसी को एक जाके मत को यार मेरा मूड नहीं है मुझे मजानी आता है फिर आपके अंदर एक ऐसी विक्रेश पैदा होगी कि हर बार आप सिंपती चाहेंगे फिर आपका मन करेगा मम्मी मेरे पांस बैठे जरा मुझे पुछका रहे पुलका रहे जरा उत्साहित करे बार लालन पालन करे तो एक विक्रेश दिरे दिरे डवलप हो जाएगी कुछ पल तो अच्छे चले जाएगी और इसलिए कभी भी उन चीजों के विशे में सिंपती गेन करने के लिए उप्योग मत कीजिए कभी मत कीजिए है जिमन में मुसीबत आई निराशा आई हतास आई मैं उसको खुद जिऊँगा मैं उससे जम करके उससे जंग करूँगा और मेरी ही निराशा मेरी उदासिंता को मैं ही खत्म कर दूँगा मैं ही उसको कबर में घार दूँगा ये विश्वास लगा दूसरा है हम किन चीजों को अबजर करते हैं कभी कभी कुछ चीजों को अबजर करने से भी हमें बहुत प्रिणना मिलती है अब मालीज़ आपके ही परगर में एक तिन साल का बच्चा है दो साल का बच्चा है उसको कुछ लेना है लेकिन उसके लिए बड़ा मुश्किल है आप दूर से देखते रहे कि वो गिर जाएगा पहुंच नहीं पाएगा ठक जाएगा तो थोड़ी देर चला जाएगा फिर आएगा फिर कोशिश करेगा मतलब आपको वो सिखा रहा है कि ठीक है मेरे लिए मुश्किल है लेकिन मैं अपनी कोशिश नहीं छोड़ूँगा ये मोटिवेशन क्या किसी स्कूल में किसी ने पढ़ाया था क्या उस दो साल के बच्चे को कोई प्राइमिस्टर गया था कहने के लिए क्या किसी प्राइमिस्टर ने समझाया था क्या तरे नेराज मत हो जा बेटे खड़ो जा दोड़ो ऐसा कि ने कहाया था क्या जी नहीं इश्वर ने एक inherent quality हम सब में रखी हुई है जो हमें कुछ न कुछ करने के लिए वो driving force बनती है छोटे बालट में भी होता है हमने कभी इन चीज़ों को observe किया है आपने देखा होगा कि कोई दिव्यांग अपनी कुछ गतिवीदी करता है उसने अपने तरीके नून लिये हैं बहुत अच्छे तंग भीका है लिकि हमने mildly observe किया कि देखे भाई इश्वर ने उसकी इतनी शदीर में कमियां दी है लेकि उसने हारने मानी है उसने अपनी कमियों को ही शक्ति बना दिया है और वो शक्ति खुद को तो दोडाती है वो शक्ति अगर देखने वाला नहीं अबजर करने वाला जो निरिक्षन करता है उसको भी प्रेणा देती हैं हम कोशिश करें हमारे आज पास जो चीजे हैं उसको हम उस रूप में अबजर करें उसकी विकनेसिस को अबजर ना करें उस कमियों को उसने कैसे मात किया है उन कमियों को वो कैसे मात करता है उस प्रक्रिया को बारी किसे देखिए आप फिर अपने आपको उसके साथ को रिलेट करेंगे कि हाँ मैं ऐसा होता है तो मैं भी शायद ऐसा कर सकता हूँ इश्वन ने और इसलिए मुझे लगता है कि दूसरा एक विशे है क्या कभी आप खुद की एक्जाम लेते हैं क्या आप अपनी एक्जाम भी तो कभी लीजिए कोई आपके एक्जाम क्यों ले जैसे मैंने साथ मेरी जो किताब है एक्जाम बोरियर उसमें एक जगा पे लिखा हुआ है कि आप कभी एक्जाम को ही एक चिठी लिख दो हे डिएर एक्जाम अब उसको लगो तुम क्या समझते हो मैंने ये तैयारी किये मैंने ये महनत किये मैंने इतना प्रयास किया है मैंने ये पढ़ा है मैंने ये लिखा है मेरी इतनी नोटे भरी हुई है मैं टीचर के साथ इतने गंटे बैटा हूँ मैंने मम्मी के साथ इतन काम किया तो उसके जाकर अरे मैं इतना सिक्कर का है तुम कौन होते हूं मेरा मुकाबला करने वाले तुम क्या होते हैं मेरी एक्जाम लेने वाले मैं तुम्हारी एक्जाम ले रहा हूं मैं देखता हूं तुम मुझे नीचे गिरा करके दिखा दो मैं तुम्हें नीचे गढ़ा करके दिखा देता हूँ कभी तो करिये कभी कभी आपको लगता है कि भाई मैं ये जो सोचता हूँ तो सही ए गलत है आप ऐसा किजिए एक बार replay करने की आदत बनाइए replay करने की आदत बनाएंगे तो आपको एक ये नए नई दृष्टी मिलेगी, जैसे, बादो क्लास के अंदर को सीख कर गाये हो, आपके तिन चाफ दोस्त हैं, बैठिये, और आज जो सिखा है, आप ही टीचर बनके, आपके तीन दोस्तों के सिखाई है, फिर दूसरा दोस्त, और तीन को सिखाई, फिर तीसरा दोस्त, और चौथा दोस्त, यानि एक प्रकार से, जितना जितने पाया होगा, वो परोसेगा, और हरे को ध्यान में आयागा, देखे यार, उसने इस बिंदू को पकड़ा था, मिल से छूट गया था, उसने इस पॉइंट को पकड़ा था, मुझ से छूट गया था, चारों लोग जब रिप्ले करेंगे उस बात को, और खुद आप करेंगे, किताब नहीं है, कुछ नहीं है, सुना उसुना है, आप देखिए, वो आपका अपना बन जाएगा, आप चीजों को, आपने देखा होगा कहीं कोई घटना घटी हो, बड़े बड़े पुलिट के लीडर को भी, ये टीवी बाले खड़े हो जाते हैं, डंडा लेकर के, और आपने देखा होगा, वो जवाब देने में इदर दर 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 हो जाते हैं, कुछ लोगों तो पीछे से प्राम्टिंग करना पड़ता है, आपने देखा होगा, लेकिन एक गाउं के महिला है, कहीं एक्सिदेंट है, और कोई टीवी बाला पोँच गया, उसने बेचारी को टीवी कहा है मालूम भी नहीं है, और उसको पूछ लिया, आप देखें बड़े आत्म विस्वास के साथ, वो सारा वहनन कर देती हैं, कैसा हुआ था, फिर ऐसा हुआ था, फिला ने आयते, डिंग ने आयते, ऐसो पर्फेक्ली चीज़ों बता क्यों, क्योंकि उसने चो अनुभव किया, उसको वो आत्म साथ कर लेते हैं, और उसके कान उसको रिपले बड़े आसामी से कर लेते हैं, और इसलिए मैं मानता हूँ, कि आप अपने आपको खुले मन से, इन चीज़ों से जोडेंगे, तो कभी भी निराशा आपके दर्वाजे पर दस्तक नहीं दे सकती है,